यकिनन जिस तरह की बड़ी तस्वीर भारत की ओर से खीची गई है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी एक के करके लगता ट्वीट के जरी अपने तमाम महमानों का स्वागत करते हुए इस अकबाल करते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन बहुत कुछ ऐसा है जो पहली बार हो रहा है बहुत कुछ ऐसा है जो हिंदुस्तान विश्व गुरू या फिर विश्व मित्र के तौर पर करता हुआ दिखाई दे रहा है आखिर ऐसा क्या है जो भारत हर गुजरते दिन के साथ सरशक्त होता हुआ चला जा रहा है आखिर ऐसा क्या है जो G20 के जरीए हिंदुस्तान ली की धर्ती पर विदेशी महमानों के आने का सिलसिला जारी है सुवह अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट अलबर्टो के स्वागत से सिलसिला शुरू हुआ इसके बाद एठीकी प्रियम जॉर्जिया मैलो ने दिल्ली कहुची अफ्रिकन यूनियन के प्रेसिडेंट अलाली आये मांग्लादेश के प्रधान मंत्री शेक हसीना पहुची ब्रिटेन के प्रधान मंत्री रिश्य सुनग भी दो पहर तक दिल्ली पहुच गए जापान के प्रधान मंत्री फ्यूमियो की शिदा भी भारत पहुच गए है महमानों के आने का सलसला सोग शे बजकर बीस मिनट से शुरू हुआ अब आगे रात पॉने ग्यारा बज़े तक दिदेशी महमान आते रहेंगे इधर दिल्ली में जहाँ G20 का मुख्य कारेक्रम होना है वहाँ भारत मंडपम में पूरा भारत सजा है अपने ही देश में रहते हुए उनको एक ऐसा मौका मिल गया है यहीं पे बंडपम पर जहां पर वो यह सारी चीज़ें प्रदर्शित कर सकते हैं विकास से विरासत तक हर एक गाथा विदेशों तक पहुँशाने के लिए खास महमानों को और जादा खास एहसास कराने की पूरी तयारी हिंदुस्तान में हो चुके है हम लोग इस क्राफ्ट बाजार में हैं और इस क्राफ्ट बाजार में आप देखेंगे तो कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक की जलक यहाँ पे दिख जाएगी भारत मंडपम में वैसे तो कल से मुख्य कारिकरम की शुरुआत हो देकिन भारत तहुचने वाले राष्ट्रा धक्षों के अलावा अन्य महमानों के लिए भारत मंडपम में कई विशेश इंतजाम है यकिनन जब हमारे महमान इन तस्वीरों को देखेंगे तो वो इस बात को संजोग कर ले जाएंगे कुछ चीज है तो गिफ्ट के तौर पर भी दी जाएंगे और आपको प्रसनिता होगी जानकर कि कुछ उनको एक मुबाईल फोन दिया जाएगा जिसके अंदर हम लोग कुछ अप्लोड करके कुछ पैसे डालके देंगे ताकि वो कुछ शॉपिंग कर सके और ये एक्स्पीरिंस दिलाने के लिए कि किस प्रकार से हम लोग फोन बांकिंग कर रहें आजकल यू तो भारत में G20 सम्मिलन के धक्ष्टा के राजनितिक, कूट नितिक और आर्थिक मायने बड़े हैं लेकिन इस आयोजन के जरिय भारत ने समावेशी विकास के साथ असली भारतिय संस्कृति, जीवन मंत्र और लक्ष से रूबरू कराया है चाहे दुनिया को योग का तोफा हो या मिलेट्स का नाव अचार, प्रकृति के सानिध्य में जीवन का मंत्र हो या डिजिटल पेमेंट जैसी समावीशी तकनीग, भारत ने वसुधायव कुटुम्बगम के श्लोक से विश्व बंधुत्य की अलख एक बार फिर जगाई ह इस G20 के ध्यक्षटा में भारत सरकार ने दुनिया को एक परिवार मानते हुए, परिवार के उन सदस्यों की फिक्र सबसे आगे बढ़कर की है, जिन्हें ग्लोबल साउथ कहा जाता है, जिस अफ्रीका की विकास शील एकॉनमी के खिलाफ क्लाइमेट एक्षन से ले कर तरह तरह के कर्द जाल की कूट नितिक चालबाजियां अपनाई जाती रही, भारत ने उसे G20 में शामिल कर सबका साथ सबका विकास के मोधी बंक को दुनियां तक पहुचाया है, इस बार G20 के मंच पर दुनिया भर की नेता जिस प्रस्ताव को स्विकार करने वाले हैं, भारत ने नई विश्व व्यवस्था में एक इक्रित दुनिया को जिस राह पर चलने की दिशा दिखाई है, वो डिकलेरेशन तयार है, बस दुनिया को भारत के मंत्र पर भरूसा करके आगे बढ़ता जाना है, आज के दिन पूरी दुनिया की निगाहें, अब अमेरिका के राष्ट्रपती जो बाइडन के भारत आगमन पर है, जब शाम साहिस साथ बजे के बाद ये मोधी और राष्ट्रपती वाइडन के बीच दुईपक्षिय बैठक होने वाली है, मौसमे सिंग, चित्रात्रिपाठी और श्वेता सिंग के साथ आज तक ब्यूरो.